एक ऐसा शख्स जो मरे हुए जानवरों से ड्रोन बनाता है और एक ऐसी सब्जी जिसके एक किलोग्राम की कीमत में आप एक बाइक खरीद सकते हैं। और अगर धरती से सभी इंसान विलुप्त हो जाएं तो धरती का क्या होगा? एक ऐसा देश जहां घरों से बुरी आत्माओं को दूर करने के लिए दीवार पर पेनिस की आकृति बनाई जाती है। और क्या आपको पता है सांड लाल रंग से ही नफरत क्यों करते हैं? और एक ऐसा सांप जिसके काटने पर इंसानों के शरीर के सभी होल्स से खून बहने लगता है। और क्या आपके पास इस सवाल का जवाब है कि दुनिया में पहले मुर्गी आई या फिर अंडा? जानने के लिए बने रहिए हमारी आज के इस वीडियो के साथ अंत तक। नंबर वन, अगर आप चाहते हैं कि आपका पालतू जानवर मरने के बाद भी आपके पास रहे तो फिर आपको नीदरलैंड्स के बार्ट जेनसन से संपर्क करना चाहिए। बार्ट जेनसन एक इन्वेंटर है जो मरे हुए जानवर को ड्रोन के रूप में बदल देते हैं। जॉनसन ये काम आपने इंजीनियर साथी अर्जेन बेल्टमैन के साथ मिलकर करते हैं। उन्होंने सबसे पहले अपने पालतू बिल्ली को ड्रोन बनाया था। इसके बाद से वो दर्जनों जानवरों को ड्रोन बना चुके हैं। मरे हुए जानवरों से ड्रोन बनाने के लिए पहले जानवरों का टैक्सीडर्मी किया जाता है। टैक्सीडर्मी एक आर्ट है जिसमें जानवरों के स्किन को लाइफ लाइक अपीयरेंस दिया जाता है। छोटे जानवरों को ड्रोन बनाने के बाद अब जेनसेन गाय से एक ऐसा ड्रोन बनाने की प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं जिस पर बैठकर इंसान हवा में उड़ सके। नंबर टू, दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि इस दुनिया में एक ऐसी भी सब्जी पाई जाती है जिसकी कीमत इतनी ज्यादा है कि इस सब्जी की एक किलोग्राम की कीमत में आप अपने लिए एक नई बाइक तक खरीद सकते हैं। इस सब्जी का नाम है हॉप शॉट्स और ये दुनिया की सबसे महंगी सब्जी है। एक किलोग्राम हॉप शॉट्स की कीमत लगभग अट्ठासी हजार रूपए है। इसकी खेती मुख्य रूप से जर्मनी, चेक रिपब्लिक और अमेरिका के कुछ हिस्सों में होती है। नाम से भले ही ये एक सब्जी हो, लेकिन सब्जी के रूप में इसे खाने पर आपको उल्टी हो सकती है क्योंकि ये काफी कड़वा होता है। इस सब्जी का उपयोग बियर में फ्लेवरिंग एजेंट के तौर पर किया जाता है। इसके साथ इसका उपयोग कैंसर और टीबी जैसी बीमारियों के इलाज में भी किया जाता है। नंबर थ्री, वर्ल्ड वॉर टू के दौरान मौत के खौफ के साए तले हिम्मत से युद्ध लड़ने और खुद के जज्बे को बनाए रखना सैनिकों के लिए बेहद जरूरी था। खुद के जज्बे और जोश को बनाए रखने के लिए ज्यादातर सैनिक अपने साथ फैमिली की फोटो रखा करते थे, जिससे उन्हें घर की याद आती थी और घर लौटने के इरादे से सैनिक पूरे जोश के साथ युद्ध लड़ा करते थे। वर्ल्ड वॉर टू के दौरान ही कुछ सैनिक अपने एम नाइनटीन इलेवन पिस्टल्स की ग्रिप पर अपनी फैमिली की फोटो लगाया करते थे। पिस्टल की ग्रिप पर फैमिली फोटो लगाने का चलन इतनी तेजी से बढ़ा कि इसे स्वीट हार्ट ग्रिप्स नाम दे दिया गया। स्वीट हार्ट ग्रिप्स की वजह से सैनिक अपने परिवार से दूर होने के बावजूद परिवार की मौजूदगी महसूस किया करते थे। भारतीय सेना के लिए एक लाइक तो बनता है मेरे दोस्तों। नंबर फोर, क्या आपने कभी सोचा है कि अगर धरती से अचानक सारे इंसान विलुप्त हो जाएं तो फिर धरती का क्या होगा? वेल, अगर ऐसा होता है तो फिर इंसान की धरती से विलुप्त होने के सड़कों पर चलने वाली गाड़ियां आपस में टकराने लगेंगी, ट्रेनें आपस में टकराएंगी, आपस में उड़ने वाले एयरप्लेन नीचे गिरने लगेंगे, क्योंकि इन चीजों को कंट्रोल करने वाला कोई इंसान नहीं बचेगा। कुछ घंटे के भीतर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने वाले कोल प्लांट्स का फ्यूल खत्म होते ही दुनिया में अंधकार छा जाएगा। इंसानों के ना होने की वजह से सभी पशु पक्षी बिल्कुल फ्री होकर दुनिया में घूमेंगे। दस दिन बाद न्यूक्लियर पावर प्लांट्स का सिक्योरिटी मेजर्स फेल हो जाएगा और विस्फोट शुरू हो जाएंगे। विस्फोट से वातावरण में टॉक्सिक रेडिएशन फैल हो जाएगा और प्रभावित क्षेत्र में रहने वाले जीव जंतु मारे जाएंगे। न्यूक्लियर पावर प्लांट से काफी दूर रहने वाले जीव जंतु बचे रहेंगे। कुछ साल बाद हमारे शहर हरे भरे पेड़ पौधों से भर जाएगा। 500 साल बाद धरती पर जंगल इतने ज्यादा हो जाएंगे जितना आज से 10,000 पहले हुआ करता था। 25,000 साल बाद कुछ प्लास्टिक ऑब्जेक्ट्स को छोड़कर धरती पर इंसानों की मौजूदगी के सारे सबूत मिट जाएंगे। नंबर फाइव, शैतान और बुरी आत्माओं को घर से दूर रखने के लिए भूटान में जो टोटके आजमाए जाते हैं उसे जानकर आपको हैरानी होगी, साथ ही साथ हंसी भी आएगी। इस देश में घर की दीवारों पर पेनिस की आकृतियां बनाई जाती है। आपको ये भले ही अश्लील लगे, लेकिन वहां के लोगों के बीच ये बिल्कुल ही आम बात है। भूटान के लोगों का मानना है कि दीवार पर बनी पेनिस की आकृतियों को देखकर घर के आसपास मंडराने वाले शैतान या बुरी आत्माएं घर से दूर चली जाती हैं। भाई इसका मतलब तो ये हुआ कि शैतानों को भी अश्लीलता पसंद नहीं। नंबर सिक्स, दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी नदी अमेज़न नदी के बारे में तो आप सब जानते होंगे, लेकिन बहुत कम लोगों को इस बात की जानकारी होगी कि अमेज़न जंगल में एक और नदी है और वो नदी दुनिया की बाकी नदियों से काफी अलग है, क्योंकि इस नदी का पानी हमेशा उबलता रहता है। उबलने वाली इस नदी का नाम शानाई टिम्पिशका है। इस नदी का तापमान हमेशा 90 डिग्री सेल्सियस तक रहता है। यदि कोई भी जीव इस नदी के उबलते हुए पानी में कदम रखता है तो फिर अगले ही पल उसकी मौत हो जाती है। आमतौर पर किसी भी झील का पानी तभी गर्म होता है जब उसके आसपास कोई सक्रिय ज्वालामुखी मौजूद हो, लेकिन हैरानी की बात यह है कि इस नदी से 70 किलोमीटर दूर तक कोई भी ज्वालामुखी नहीं है। कई सारे रिसर्च के बावजूद आज भी नदी के उबलते पानी की वजह से सामने नहीं आ सकी। नंबर सेवन, पाकिस्तान के हुंजा घाटी में रहने वाली हुंजा समुदाय की महिलाओं को पूरी दुनिया की सबसे खूबसूरत महिला माना जाता है। सिर्फ लड़कियां ही नहीं बल्कि इस समुदाय की बूढ़ी औरतें भी बेहद खूबसूरत होती हैं। यहाँ की औरतें 80 साल की उम्र में भी 40 से 50 साल की लगती हैं और ये महिलाएं 65 साल की उम्र में भी माँ बन सकती है। यहाँ के पुरुष भी कम नहीं हैं और वो 90 साल की उम्र में पिता बन सकते हैं। हुंजा समुदाय के लोगों की औसत आयु 105 साल है। यहाँ की लड़कियों की खूबसूरती इतनी ज्यादा है कि बंदा पहली नजर में ही इन पर फिदा हो जाता है। भाई कोई मेरा पाकिस्तान का वीजा लगवा दो यार। नंबर एट, बुल फाइटिंग के दौरान अक्सर ये देखा जाता है कि बुल यानी सांड लाल रंग को देखते ही अग्रेसिव हो जाते हैं और गुस्से में आकर अटैक करना शुरू कर देते हैं। लाल रंग के उनके इस गुस्से को देखकर ऐसा माना जाता है कि सांड लाल रंग से नफरत करते हैं और बहुत से लोग इस सवाल का जवाब जानना चाहते हैं कि आखिर वो लाल रंग से नफरत क्यों करते हैं। तो चलिए हम आपको इसका जवाब बताते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि सांड को लाल रंग दिखाई ही नहीं देता। सिर्फ सांड ही नहीं बल्कि सभी कैटल कलर ब्लाइंड होते हैं और उन्हें लाल रंग दिखाई नहीं देता। तो फिर बुल फाइटिंग के दौरान बुल फाइटर्स के द्वारा रेड कैप लहराने पर सांड गुस्से में आकर अटैक क्यों करते हैं? वेल, वो लाल रंग को देखकर गुस्सा नहीं होते बल्कि बुल फाइटर्स के द्वारा लहराए गए कैप को देखकर गुस्सा होते हैं। इस कैप का रंग कोई भी हो, इसे लहराते ही सांड अग्रेसिव हो जाते हैं।
नंबर नाइन इस दुनिया में किंग कोबरा और ब्लैक माम्बा जैसे सांपों के जहर को सबसे खतरनाक माना जाता है। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि बॉम्ब स्लैंग नाम के इस सांप का जहर दुनिया के सभी सांपों के जहर से ज़्यादा खतरनाक होता है। इस सांप का जहर इतना खतरनाक है कि इसका जहर शरीर में प्रवेश करते ही इंसान के शरीर में मौजूद सभी होल्स से खून निकलने लगता है। खून निकलने के दौरान ही इंसान बेइंतहा दर्द की चपेट में आ जाता है और जब तक इंसान की मौत नहीं हो जाती, तब तक खून निकलता ही रहता है। बूम स्लैंग मूल रूप से अफ्रीका में पाए जाते हैं। नंबर टेन दुनिया में पहले मुर्गी आई या अंडा, ये सवाल सदियों से लोगों को परेशान करता रहा है, लेकिन अब शेफील्ड और वारविक यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों ने इस सवाल का जवाब ढूंढ देने का दावा किया है। वैज्ञानिकों के अनुसार इस दुनिया में पहले मुर्गी आई है, क्योंकि अंडे की खोल में जो प्रोटीन मौजूद होता है, वो केवल मुर्गी के अंडाशय में ही पाया जाता है। और वो क्लाइटिन नाम का ये प्रोटीन अंडे की खोल के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अब चूँकि इस प्रोटीन का निर्माण केवल मुर्गी के अंडाशय में ही होता है तो फिर ज़ाहिर सी बात है कि पहले इस दुनिया में मुर्गी आई फिर अंडा। लेकिन यहाँ पर फिर एक सवाल पैदा होता है कि प्रोटीन पैदा करने वाली मुर्गियाँ इस दुनिया में पहले कैसे आई? इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमें अगली स्टडी का इंतज़ार करना होगा। तो उम्मीद आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक करें। इनमें से कौन सा फैक्ट आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। इस तरह के और भी इंटरेस्टिंग फैक्ट वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।